Hello and welcome to our channel Solo Tales और आज की हमारी मूवी है एक Japanese psychological thriller The Brain Man. ये मूवी हमारी बाकी मूवीज़ की तरह ही थ्रिल और सस्पेंस से भरी हुई है और इसकी एंडिंग भी काफ़ी स्पेशल है। तो इसलिए इस वीडियो को बगैर स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें और हमें सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अब चलिए शुरू करते हैं मूवी की बेसिक प्लॉट लाइन। तो मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक बेसमेंट दिखाया जाता है, जिसमें दो लोग एक लेडी को काफ़ी टॉर्चर करते हुए उसकी जीभ काट देते हैं। हालाँकि वो लेडी काफ़ी चिल्लाती है, पर इससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उल्टा ये लोग इससे खुश हो रहे थे। आगे एक हॉस्पिटल बताया जाता है, जहाँ पर साइकेट्रिक मारिको बाकी डॉक्टर्स के सामने अपना प्रेजेंटेशन दिखा रही थी। यहाँ मारिको एक वीडियो दिखाते हुए बताती है कि ये फुटेज कुछ महीनों पुराना है, जहाँ पर इस लेडी के बच्चे को पैसों की लालच में इन तीन लोगों ने मार दिया था। ये तीन कॉन्ट्रैक्ट किलर्स थे और जिस बच्चे को इन्होंने मारा था, उस बच्चे की मदर इनसे काफ़ी नफरत करने लगी थी और इनका चेहरा भी नहीं देखना चाहती थी। पर हमारे कुछ महीनों के ट्रीटमेंट प्रोग्राम के बाद ये लेडी पूरी तरह से बदल गई और इसकी मेंटेलिटी ऐसी हो गई कि अब ये अपने दुश्मनों से प्यार करने लगी और इनके बीच सुलह हो गई। ये सब सिर्फ़ हमारे ट्रीटमेंट प्रोग्राम के कारण हो पाया। अगर हम चाहें तो इससे भी बड़ी आपसी दुश्मनी को हम इस प्रोग्राम के तहत मिटा सकते हैं, लेकिन मारिको की बात सुनकर कोई भी डॉक्टर इसमें अपना इंटरेस्ट नहीं दिखाता। आगे हमें उसी औरत को दिखाया जाता है जिसकी जीभ काट दी गई थी। ये औरत एक बस में जाकर बैठ जाती है। यहाँ दिखाया जाता है कि दो लोग उस औरत पर नज़र रखे हुए थे। इसके बाद हमें मारिको को दिखाया जाता है, जिसे जाने के लिए बस नहीं मिलती। वहीं कुछ बच्चे बस में चढ़कर मारिको का मज़ाक उड़ा रहे थे, लेकिन यहाँ वो बस कुछ दूर जाते ही ब्लास्ट हो जाती है। ये देखकर मारिको काफ़ी चौंक जाती है। लेकिन तभी उस बस में से एक आधा चला हुआ बच्चा निकलता है और मदद माँगता है। मारिको जल्दी से उसके पास जाकर एंबुलेंस को कॉल करती है और ये देखकर वो साइको किलर्स छिपकर मुस्कुराते हैं। आगे इस ब्लास्ट की इन्वेस्टिगेशन के लिए एक डिटेक्टिव और उसके असिस्टेंट को बुलाया जाता है। ये दोनों बस की तहकीकात करते हैं और यहाँ पुलिस वाले डिटेक्टिव को बस में उसी औरत जिसकी जीभ काट दी गई थी उसकी लाश दिखाते हैं। पुलिस वाले बताते हैं कि इस औरत के पेट में बॉम्ब फिट किया गया था, जो इसके बस में चढ़ने के बाद ब्लास्ट हो गया। आगे डिटेक्टिव अपने डिपार्टमेंट में होता है, जहाँ पर वो बाकी डिटेक्टिव्स को बताता है कि जिसकी बॉडी में बॉम्ब फिट किया गया था, उसका नाम किंजिको निसुको था और वो एक फ़ेमस फॉर्च्यून टेलर थी, जो भविष्यवाणी करके टीवी में टेलीकास्ट करती थी। उसने आखिर बार एक बॉम्ब अटैक के बारे में भविष्यवाणी की थी, जिसके कुछ दिनों बाद ही कुछ साइको किलर्स ने उसे टॉर्चर किया होगा और उसकी जीभ काटकर उसको बॉम्ब ब्लास्ट करने के लिए मजबूर कर दिया होगा। आगे डिटेक्टिव बताता है कि इस शहर में कई लोगों को इसी पैटर्न से टॉर्चर करके मारा गया है और इसमें ज़्यादातर लोग टेलीविज़न इंडस्ट्री से जुड़े हुए थे।
आगे हम हॉस्पिटल में मारिको को देखते हैं, जहाँ पर डिटेक्टिव का असिस्टेंट बॉम्ब ब्लास्ट के बारे में तहकीकात कर रहा था, लेकिन मारिको उसे सब कुछ बता चुकी थी। यहाँ पर असिस्टेंट मारिको को डिटेक्टिव से मिलवाता है और कहता है ये साइकेट्रिस्ट है और इन्होंने ही बॉम्ब ब्लास्ट होता देखा था और उस बच्चे को एंबुलेंस में भर्ती करवाया था। तो डिटेक्टिव कहता है अच्छा यही है वो, अगर साइकेट्रिक्स अपना काम अच्छे से करने लग जाएं तो हमारे आधे से ज्यादा साइको KILLER से जुड़े हुए केसेस बंद हो जाएं और फिर आइंदा से ऐसा कभी ना हो। डिटेक्टिव की बात सुनकर मारिको वहां से जाने लगती है, पर डिटेक्टिव उसे रोकते हुए बताता है कि तुम जिस बच्चे को यहाँ लाई थी उसे डॉक्टर्स नहीं बचा सके। इतना सुनकर मारिको वहां से चली जाती है। आगे मारिको अपने घर में होती है, जहाँ पर उसे उसकी मॉम रिमोट की बैटरी ठीक करने के लिए उसे बुलाती है। मारिको की मॉम का वजन इतना ज्यादा होता है कि वो चल भी नहीं सकती। आगे मारिको बैटरी ठीक करके वहां से चली जाती है। इसके बाद पुलिस स्टेशन का सीन दिखाया जाता है, जहां पर डिटेक्टिव का हेड बताता है कि जिस बॉम्ब से ब्लास्ट हुआ था वो बॉम्ब किसी भी जगह पर आसानी से मिल सकता है, लेकिन उस बॉम्ब में टंगस्टन कार्बाइड नाम का एक लोहे जैसा पार्टिकल है जो इस शहर में सिर्फ एक ही दुकान में मिलता है और इसे खरीदते भी काफी कम लोग हैं। आगे डिटेक्टिव और असिस्टेंट उस दुकान में पहुंचते हैं जहां पर ये लोहा मिलता था। इस दुकान का मालिक कहता है कि इसे सिर्फ कुछ ही लोग ले जाते हैं और उन सभी के रिकॉर्ड्स हमारे पास हैं। इसके बाद डिटेक्टिव उन रिकॉर्ड्स को अपनी डायरी में लिखकर उन एड्रेस को खोजने की कोशिश करता है। इसी बीच डिटेक्टिव और उसका असिस्टेंट एक ऐसी जगह पर पहुंचते हैं जहां पर कई सालों पहले पेंटिंग और एग्जीबिशन होते थे। इस जगह के पास एक घर होता है। जब ये दोनों उसमें जाने लगते हैं तभी एक जोर का बॉम्ब ब्लास्ट होता है जिससे असिस्टेंट नीचे गिर जाता है, पर वो बिल्कुल ठीक होता है क्योंकि ये ब्लास्ट ज्यादा बड़ा और खतरनाक नहीं था। आगे डिटेक्टिव उस घर के अंदर जाता है और यहाँ उसे एक आदमी मिलता है जो इस धमाके के बाद भी शांति से खड़ा था। डिटेक्टिव उस आदमी को हाथ खड़े करके घुटनों के बल बैठने को कहता है और वो आदमी ऐसा ही करता है। यहाँ डिटेक्टिव की नज़र उसी औरत की जीभ कटी हुई फोटो पर पड़ती है। यहाँ डिटेक्टिव उस आदमी को पागल समझकर असाइलम भर्ती करा देता है। असल में उस आदमी का हाव भाव नॉर्मल लोगों के मुकाबले ज्यादा ही शांत था और उसके खिलाफ कोई ठोस सबूत भी नहीं थे कि वो ही इस बॉम्ब ब्लास्ट के पीछे है। यहाँ असाइलम के जेल में एक दूसरा आदमी भी होता है जो बिल्कुल भी पागल नहीं था और उसने एक लड़की को काफी बुरी तरह से मारकर कानून से बचने के लिए पागल बनने का नाटक किया था। वो आदमी अपने दोस्त से इसी बारे में बात कर रहा था। वो आदमी बता रहा था कि मैंने उस लड़की को कितनी बेरहमी से मारा था, फिर भी कानून मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाई। अब ये सारी बात वहाँ जेल में पड़ा वो आदमी बड़ी शांति से सुन रहा था। अगले दिन जब जेल के कैदियों को दूसरी जगह शिफ्ट कराया जाता है तभी हमें उस शान से दिखने वाले आदमी का खतरनाक रूप पता चलता है, जहां पर वो अपने साथ वाले पुलिस ऑफिसर को मारकर बेहोश करके उस कैदी को पकड़ लेता है जो रात के समय उस लड़की के बारे में बात कर रहा था। वो आदमी उस कैदी का चेहरा जोर से पकड़ लेता है। जब पुलिस वाले उसे छुड़ाते हैं तो देखते हैं कि उस आदमी ने उस कैदी का पूरा आंख निकाल लिया है।
आगे उस आदमी के इस हमले को देखते हुए उसे मारिको के मेंटल हॉस्पिटल में शिफ्ट कराया जाता है। हॉस्पिटल में आते वक्त उस आदमी की नज़र हॉस्पिटल के चार्ट पर पड़ती है, जिसमें रूम नंबर्स भी होते हैं और वो उन रूम नंबर्स को एक तरह से स्कैन कर लेता है। डिटेक्टिव मारिको से मिलकर उसे बताते हैं कि उस आदमी को बिल्कुल भी दर्द फील नहीं होता, वो बिल्कुल इमोशनलेस है। अगर तुम्हें पता चले कि वो इस बॉम्ब ब्लास्ट में किसी तरह से इन्वॉल्व है तो मुझे ज़रूर बताना। इतना कहकर डिटेक्टिव वहाँ से चला जाता है। इसके बाद मारिको उस आदमी से मिलती है और उससे मिलते ही वो सबसे पहले उसका नाम पूछती है। वो आदमी बताता है कि मेरा नाम सुजुकी है। मारिको पुलिस से सुजुकी की हथकड़ी खोलने को कहती है और पुलिस को वहाँ से जाने को कहती है। अब मारिको सुजुकी से उसकी शर्ट उतरवाती है। सुजुकी बगैर कोई सवाल किए शर्ट उतार देता है। यहाँ मारिको सुजुकी की पीठ में बॉम्ब ब्लास्ट से लगे हुए जख्म देखती है, लेकिन इतने दर्द के बावजूद सुजुकी के एक्सप्रेशन ज़ीरो थे। आगे सुजुकी का मेंटल चेकअप होता है, जिसमें दिखाया जाता है कि उसका ब्रेन बिल्कुल शांत है। ये देखकर मारिको सोच में पड़ जाती है कि कोई इंसान इतना शांत होते हुए भी मर्डर कैसे कर सकता है। इसके बाद सुजुकी को हॉस्पिटल की जेल में दिखाया जाता है। यहाँ वो बैठा हुआ होता है, पर अचानक से ही पुशअप्स करने लग जाता है और पुशअप्स करते करते वो सिर्फ़ एक ही उंगली से पुशअप्स करने लगता है। अगले दिन मारिको सुजुकी से पूछती है कि क्या तुम्हें बचपन में कहीं चोट लगी थी या फिर तुम किसी सीरियस बीमारी की चपेट में आए थे? तो सुजुकी शांति से कहता है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। आगे मारिको अपनी रिपोर्ट में लिखती है कि सुजुकी मेरा आज तक का देखा गया सबसे अजीब पेशेंट है। वो हर सवाल में बिल्कुल शांत रहता है और हर कमांड मानता है, लेकिन वो पूरी तरह ठीक नहीं है। इतने में ही मारिको को उसके एक पेशेंट शिमुरा की तरफ़ से कॉल आता है। आगे मारिको शिमुरा को चेक करने एक अजाइलम जाती है। यहाँ शिमुरा और मारिको की बातों से हम समझ पाते हैं कि शिमुरा ने कई बच्चों को तड़पा तड़पा कर उनका बेरहमी से कत्ल किया था। शिमुरा खुद भी सेकेंडरी स्कूल में पढ़ने वाला एक 16 साल का बच्चा था, लेकिन अब मारिको की वजह से शिमुरा की हालत सुधर रही थी और अब वो बिल्कुल ठीक हो गया था। यहाँ शिमुरा की मदर उसका चेकअप होते हुए देख रही थी और जब उसे पता चला कि अब उसका बेटा पूरी तरह से ठीक हो चुका है और उसे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया जाएगा तो ये जानकर उसकी मदर मारिको का शुक्रिया अदा करती है। आगे दिखाया जाता है कि सुजुकी की हालत हॉस्पिटल वालों को काफ़ी स्ट्रेंज लग रही थी। वो कभी भी गुस्सा नहीं करता था और हमेशा एक ही सेम टाइम पर बगैर घड़ी देखे टॉयलेट जाता था, यानी वो बिल्कुल रॉबर्ट की तरह था। एक इंटरव्यू में मारिको उसे चेक करने के लिए उसके साथ अजीब अजीब से सवाल पूछती है, जिसका कोई सिर पैर नहीं होता। वो कई बार एक ही सवाल को दो बार पूछती है, जैसे क्या तुम्हारी मॉम की मूछें थी, क्या तुम्हारे पिता बढ़ते दिखते थे? इन सवालों को सुनकर सुजुकी इनका सीधा जवाब देता है और वो इन सवालों से बिल्कुल भी गुस्सा नहीं होता। इसके बाद हमें एक इसके बाद हमें एक खतरनाक साइको KILLER नोरिको को दिखाया जाता है। ये वही लड़की होती है जिसने उस लेडी की जीभ काटी थी। नोरिको इस वक्त एक फ़ोटो देख रही होती है जिसमें उसे सुजुकी मारिको के साथ दिखता है। यहाँ एक फ्लैशबैक से दिखाया जाता है कि सुजुकी किसी कारण से नोरिको का गला दबा रहा था, लेकिन नोरिको के साथ काम करने वाली एक दूसरी लड़की उससे उसका गला छुड़ा रही थी। इसी चक्कर में उस लड़की ने वो बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया था और वह दोनों वहाँ से भाग गई थी। यहाँ दिखाया जाता है कि नोरिको के साथ जो दूसरी लड़की होती है, वो पूछती है कि ये हमें मारना क्यों चाहता है? तो नोरिको कहती है, मुझे नहीं पता। इतने में ही नोरिको के मुँह से खून बहने लगता है, पर नोरिको की पार्टनर उसे एक इंजेक्शन देकर बचा लेती है और कहती है कि मैं तुम्हें मरने नहीं दूँगी, तुमने मेरी ज़िंदगी बचाई है, तुम मेरी भगवान हो। इसके बाद दिखाया जाता है कि हॉस्पिटल के अंदर मारिको और बाकी स्टाफ मेंबर्स मिलकर सुजुकी पर हार्ट बीट डिटेक्ट करने वाली मशीन से चेक करने की कोशिश करते हैं कि क्या वो सच में इतना शांत है या फिर वो सिर्फ़ शांत होने का नाटक कर रहा है। इस मशीन से सुजुकी को जोड़कर मारिको उससे अजीब अजीब से सवाल पूछती है, लेकिन मारिको के हर सवाल का जवाब देते हुए सुजुकी की हार्ट बीट बिल्कुल सेम रहती है और कभी चेंज नहीं होती। लेकिन जब मारिको उससे पूछती है कि क्या तुम मेरे साथ फ़िज़िकल होना पसंद करोगे तो ये सुनकर सुजुकी की हार्ट बीट बिल्कुल एक सेकंड के लिए बदलती है। तो इसलिए मारिको उससे यही सवाल बार बार पूछती है, लेकिन अब इसका कोई असर नहीं होता। आगे मारिको और एक डॉक्टर डिस्कस करते हैं कि इन हार्ट बीट्स के तहत इतना तो पता चल गया है कि सुजुकी पूरी तरह से इमोशनलेस नहीं है, पर शायद उसे इमोशनल एक्सप्रेशन डिसऑर्डर है। तो मारिको कहती है, नहीं, शायद उसे ये डिसऑर्डर नहीं है। वेल, ऐसा हो सकता है कि उसका नेचर बचपन से ही ऐसा हो और वो किसी चीज़ को पसंद नहीं करता। तो उसका साथी डॉक्टर कहता है, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। दुनिया में हर इंसान को किसी चीज़ से लगाव होता है, जिस वजह से वो अपनी ज़िंदगी जीना शुरू करता है। अगर बचपन से ही किसी का कोई मोटिव ना हो तो वो खुद को ख़त्म कर लेगा। हो सकता है कि वो किसी हादसे के बाद इमोशन लेस हुआ हो। तो उस डॉक्टर की बात से मारिको एग्री करती है। आगे डॉक्टर सुजुकी का आखिरी चेकअप करते हैं और इसमें भी वो पास हो जाता है। इसके बाद उसे हॉस्पिटल से जेल शिफ्ट किया जाता है। पर इसी बीच मारिको उसे रोकते हुए उससे कहती है कि मैंने तुमसे इतने सारे सवाल पूछे, अब तुम मुझसे एक सवाल पूछो, अगर तुम नॉर्मल हो तो। तो मारिको के इतना कहते ही वहाँ पर शिमुरा आ जाता है। मारिको शिमुरा के पास जाती है। शिमुरा बताता है कि वो मारिको की वजह से ठीक हो पाया है और अब वो खुद के दम पर कुछ करके अपनी ज़िंदगी बदलना चाहता है, इसलिए उसने एक जॉब करके अकेला रहने का सोचा है। पर वो इस सब का श्रेय मारिको को देना चाहता है। इतना कहते ही शिमुरा की नज़र सुजुकी पर जाती है। सुजुकी भी उसे घूर रहा होता है, इसलिए वो पल भर के लिए खामोश हो जाता है, लेकिन फिर वो मारिको को बाय कहकर वहाँ से चला जाता है। इसके बाद मारिको सुजुकी के पास आती है। सुजुकी पूछता है, वो कौन था? मारिको कहती है, क्या? सुजुकी कहता है, तुमने मुझे एक सवाल पूछने को कहा था। तो मारिको बताती है हाँ।
वो भी उसका एक खास पेशेंट था, बिल्कुल सुजुकी की तरह। आगे मारिको को अपने हॉस्पिटल में एक बुक मिलती है, जिसमें सुजुकी के नेचर से जुड़े इंसानों की ट्रेनिंग के बारे में लिखा हुआ था और ये बुक आइजावा नाम के एक आदमी ने लिखा था। अगले दिन मारिको डॉक्टर आइजावा से मिलने जाती है। यहाँ वो डॉक्टर आइजावा के लिए कुछ गिफ्ट्स लेकर जाती है और उनसे पूछती है कि आपके कई सारे पेशेंट्स हुआ करते थे, उनमें से कोई हाल ही में दूसरे हॉस्पिटल शिफ्ट हुआ था या फिर कोई ऐसा पेशेंट जिसे आप करीबी से जानते थे। तो डॉक्टर आइजावा कहते हैं, तुम सुजुकी के बारे में बात कर रही हो। कई सालों पहले यहाँ पर कई सारे बच्चे खेलने आते थे, उन्हीं में से एक सुजुकी भी था, लेकिन वो औरों से बिल्कुल अलग शांत था। सुजुकी के ग्रैंडफादर थे जो काफ़ी अमीर थे। उन्होंने मुझे अपने पोते को संभालने का एक कॉन्ट्रैक्ट दिया था। उस कॉन्ट्रैक्ट की वजह से मुझे मेरा छोटा सा हॉस्पिटल बंद करना पड़ा। सुजुकी को मैंने एक महीने तक खाने के एक घंटे बाद वॉशरूम जाने की ट्रेनिंग दी थी और उसके बाद वो खुद ही जाने लगा। उसका दिमाग ऐसा हो गया था कि जब तक मैं उसे कमांड नहीं देता तब तक वो मर भी जाता, लेकिन खाना नहीं खाता। उसका दिमाग बिल्कुल कंप्यूटर की तरह बन गया था, लेकिन उसका IQ काफ़ी तेज था। वो जिगसॉ जैसे पजल्स को कुछ ही घंटों में सॉल्व कर देता था, जबकि उसे सॉल्व करने में एक आम आदमी को महीनों लग जाते थे। वो बुक में लिखे हर चीज़ को देखकर ही याद कर लेता था, क्योंकि उसका दिमाग बुक के हर पेजेस को पिक्चर्स की तरह क्लिक करता था, जिससे वो कभी भी पढ़ सकता था। उसका दिमाग सिर्फ नौ साल की उम्र तक इतना डेवलप्ड हो गया था, जिसे देखकर उसके ग्रैंडफादर भी हैरान होते थे। उसके अंदर कई सारी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंट्स थे, जिस वजह से लोग उसे Brain Man कहा करते थे। तो मारिको पूछती है कि क्या आपके अलावा कोई और भी उसे जानता है? तो डॉक्टर आइजावा उसे सुजुकी के एक दूसरे टीचर का एड्रेस देते हैं। आगे मारिको डिटेक्टिव के साथ सुजुकी के अगले टीचर से मिलने जाती है। ये आदमी सुजुकी का फिजिकल टीचर होता है, जो उसे फिजिकल ट्रेनिंग देता था। वो बताता है कि सुजुकी के ग्रैंडफादर ने उसे फिजिकल ट्रेनिंग के लिए हायर किया था। उसके बदले में वो उसकी माउंटेन ट्रेनिंग स्पॉन्सर करने वाले थे। सुजुकी उनकी ज़िंदगी का सबसे टैलेंटेड स्टूडेंट था, जो हर चीज़ बहुत जल्दी बिल्कुल किसी मशीन की तरह सीख जाता था। उसने काफ़ी जल्दी एक उंगली से पुशअप्स करना भी सीख लिया था, लेकिन उसके ग्रैंडफादर उसे और भी बहुत कुछ सिखाना चाहते थे। मुझे उसके ग्रैंडफादर के साथ रहते रहते पता चला कि उसके बेटे और बेटे की वाइफ को किसी सीरियल KILLER ने मार दिया था और वहाँ से भाग गया था। इसी गम की वजह से उसकी ग्रैंडफादर उसे और भी बहुत कुछ सिखाना चाहते थे ताकि वो उस सीरियल KILLER से बदला ले सके। एक दिन सुजुकी के ग्रैंडफादर ने उसे ये बात बताई और कहा कि तुम्हारे पेरेंट्स को मारने वाला हत्यारा बिल्कुल खुलेआम घूम रहा है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम उसका पता करके उससे बदला लो। उस दिन के बाद से सुजुकी ने इंसानों को मारने के अलग अलग पैतरों के बारे में पढ़ना शुरू किया और एक स्कूल में इसे सिखाने लगा। वो हर एक बॉडी पार्ट्स के बारे में जानता था और उसके लिए किसी इंसान को मारना खाना खाने जितना आसान हो गया था। एक तरह से वो एक किलिंग मशीन बन गया था।
तो मारिको कहती है कि इसका मतलब उसके अंदर कोई फीलिंग्स नहीं थी। तो उसका टीचर कहता है, नहीं, उसके अंदर फीलिंग्स हैं। इसी के साथ कहानी चली जाती है फ्लैशबैक में, जहाँ पर दिखाया जाता है कि सुजुकी अपने टीचर के साथ माउंटेन ट्रेनिंग कर रहा था, पर इसी बीच उसके टीचर की रस्सी टूट गई थी और वो गिरने वाले थे, लेकिन सुजुकी ने उनकी रस्सी अपने एक हाथ से पकड़ ली थी। वहीं उसका दूसरा हाथ एक पतले से पत्थर में था जो कभी भी फिसल सकता था और इसलिए उसके टीचर उसे बार बार कह रहे थे कि तुम मुझे छोड़ दो, लेकिन यहाँ पहली बार सुजुकी ने उसका कमांड नहीं माना और उसे सिर्फ अपने एक ही हाथ के दम पर ऊपर खींच लिया था। सुजुकी के टीचर बताते हैं कि उन्होंने इतना ताकत किसी में भी नहीं देखा था। सुजुकी नेचर और प्यार को जानना चाहता था, लेकिन उसके ग्रैंडफादर हमेशा उसे इन सबसे दूर रखते थे। आगे एक दिन सुजुकी के दादाजी का सपना पूरा हुआ। उस दिन एक चोर सुजुकी के दादाजी को मारकर उनका सब कुछ लूटकर घर चलाकर जा रहा था, पर तभी सुजुकी वहां आ गया। उस चोर ने सुजुकी को देखकर उस पर चाकू से हमला किया, पर चाकू लगने पर भी सुजुकी को कोई फर्क नहीं पड़ा और उसके दादाजी ने कमांड दिया कि सुजुकी अब से तुम्हें जस्टिस करना होगा और यहीं से सुजुकी ने उस आदमी का गला घोंटकर उसे मार दिया। ये देखने के बाद उसके टीचर ने उसे सिखाना बंद कर दिया। वहीं सुजुकी के ग्रैंडफादर खुशी से मर गए और यहाँ से ये कहानी खत्म हो गई। आगे दिखाया जाता है कि इन सब पर नोरिको और उसकी पार्टनर नजर रख रहे थे। नोरिको अचानक से गाड़ी में चिल्लाते हुए कहती है, किसी को मारने का मजा ही अलग है। सुजुकी और मैं कभी भी तब तक किसी को मारने से नहीं रुक सकते जब तक कि हम खुद ना मर जाएं। ऐसा कहकर वो रोने लगती है। अब सीन आता है मारिको और डिटेक्टिव की तरफ, जहां पर डिटेक्टिव मारिको को बताता है कि सुजुकी के पेरेंट्स को मारने वाला कभी भी पकड़ा नहीं गया था, लेकिन हाँ, पिछले कुछ सालों में ऐसे लोग मारे गए हैं जो किसी कत्ल से जुड़े हुए थे और कई लोगों की जान ली थी। इनमें से ज्यादातर लोग गैंगस्टर और टेररिस्ट थे जिसे किसी ने मार दिया था। शायद उन्हें मारने वाला सुजुकी था। इसका मतलब वो बॉम्ब ब्लास्ट के पीछे नहीं है और वो एक साइको भी नहीं है क्योंकि उसका IQ काफ़ी ज़्यादा है। तो इसलिए डिटेक्टिव उसे हॉस्पिटल से जेल ले जाने का फैसला करता है। अब जेल जाने से पहले मारिको पुलिस वाले को रोकती है और कहती है कि मैं इससे आखिरी बार कुछ बातें करना चाहती हूँ। आगे मारिको सुजुकी को अपने एक पर्सनल बात शेयर करती है। वो बताती है कि उसकी फैमिली में उसके फादर एक बीमारी के कारण मर गए थे, जिस वजह से उसकी फैमिली में सिर्फ उसकी मदर और उसका छोटा भाई था जो एलिमेंट्री स्कूल में पढ़ता था। लेकिन एक दिन उसका भाई स्कूल से वापस नहीं आया। बाद में पता चला कि उसके भाई को किसी ने टॉर्चर करके बेरहमी से उसके सारे शरीर के बाल काट के उसे मार डाला था। उसे मारने वाला उसी का क्लासमेट शिमुरा था।
जिसका वो इलाज कर रही थी। मारिको बताती है कि शिमुरा को बच्चों को तड़पा तड़पा कर मारने में मज़ा आता था। वो एक साइको था। उसका इलाज करते वक्त मारिको को कई बार उसे जान से मार डालने का मन किया, लेकिन उसने ऐसा कभी नहीं किया। तो ये सुनकर सुजुकी की आँखें एक पल के लिए मोटी हो जाती हैं। इस बात को मारिको नोटिस कर लेती है, पर तभी डिटेक्टिव और पुलिस वाले आकर सुजुकी को ले जाते हैं, लेकिन मारिको उसे रोकने की कोशिश करती है और कहती है कि तुम्हारा जन्म लोगों को मारने के लिए नहीं हुआ, पर डिटेक्टिव उसे ले जाता है। जाते समय सुजुकी एक बार मारिको की तरफ़ देखता है। आगे जब सुजुकी को जेल ले जाया जाता है, तभी बीच रास्ते में नोरिको और उसकी पार्टनर पुलिस का ध्यान भटकाने आ जाते हैं। इसी बीच सुजुकी अपनी हथकड़ी एक तार से खोल लेता है और बिल्कुल अगले पल में ही डिटेक्टिव के असिस्टेंट को चाकू की नोक में रखकर डिटेक्टिव को गाड़ी रुकवाने को कहता है। इसी बीच डिटेक्टिव का असिस्टेंट डर के मारे पैंट में ही टॉयलेट कर देता है। आगे वो दो लड़कियाँ अचानक से अपनी व्हीकल रोकती हैं और पुलिस के आगे वाली चार पाँच गाड़ियों में से आगे वाली गाड़ियों के ड्राइवर को एक हथियार से शूट कर देती हैं, जिसके बाद पीछे की सारी गाड़ियाँ आपस में टकरा जाती हैं। इसी दौरान सुजुकी डिटेक्टिव की गन छीन लेता है और यहाँ वो दो लड़कियाँ एक पुलिस वाले को गन पॉइंट पर रखकर सुजुकी को बाहर बुलाने को कहती हैं ताकि वो उसे शूट कर सके। असल में ये दोनों और सुजुकी एक दूसरे के दुश्मन हैं। डिटेक्टिव कहता है कि मुझे यकीन नहीं होता कि बॉम्ब ब्लास्ट करने वाली लड़कियाँ हैं तो वो दोनों उस पुलिस वाले को ठोक कर पूछती हैं, अब यकीन हुआ? इसके बाद वहाँ पर सुजुकी आता है और आते ही नोरिको की पार्टनर को ठोक देता है और कहता है कि अब तुम्हारा खेल खत्म हुआ, लेकिन मरते मरते नोरिको की पार्टनर नोरिको को कवर कर लेती है, जिस वजह से सुजुकी उसे नहीं मार पाता। यहाँ वो लड़की एक रिमोट को दबा देती है, जिससे उस ऑफिसर के गर्दन में लगा हुआ हथियार ब्लास्ट हो जाता है और देखते ही देखते एक काफ़ी बड़ा ब्लास्ट हो जाता है। इसी बीच वो लड़की वहाँ से व्हीकल लेकर भाग जाती है। सुजुकी भी वहाँ से भाग जाता है, पर इस ब्लास्ट से डिटेक्टिव का असिस्टेंट घायल हो जाता है, लेकिन उसे ज़्यादा कुछ सीरियस नहीं हुआ होता। आगे डिटेक्टिव मारिको को बताता है कि अगली बार वो हत्यारा यानी सुजुकी उससे नहीं बचेगा। खैर, मुझे तुम्हें उस लड़की के बारे में बताना है जो मर गई है। उस लड़की का नाम मीजुसावा है और जो ज़िंदा है उसका नाम नोरिको है। इन दोनों के पेरेंट्स मर गए थे। अजीब बात तो ये थी कि उनकी जीभ भी विक्टिम की तरह कटी हुई थी। इसका मतलब इससे हम समझ पाते हैं कि इन्होंने ही अपने पेरेंट्स को टॉर्चर करके मार दिया था और उस बॉम्ब ब्लास्ट के पीछे वही थी। डिटेक्टिव कहता है कि ये दोनों कई सारे हमलों और टॉर्चर करने के केसेस में पकड़ी गई थी, लेकिन हर बार इनकी कम उम्र की वजह से ये दोनों पुलिस के हाथों से बच रही थी। जो अभी ज़िंदा है उसका नाम नोरिको है और वही सबसे खतरनाक है। डिटेक्टिव के इतना कहने के बाद कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर मारिको सुजुकी के चले जाने के बाद ये सोचती है कि वो उसके पेशेंट में से सबसे अलग था, उसके अंदर कुछ तो था, काश वो उसके साथ और समय बिता पाती। पर इतने में ही नोरिको अचानक से मारिको को आकर पकड़कर ले जाती है, जिसके बाद वो आधा हॉस्पिटल ब्लास्ट हो जाता है, जिसे देखकर नोरिको को काफी अच्छा लगता है और ये देखकर उसे ड्रग्स लेने जैसा एहसास होता है।
आगे मारिको जब आँखें खोलती है तो वो नोरिको के साथ एक कमरे में होती है, जहाँ पर बहुत सारे कंप्यूटर्स होते हैं और ये सारे कंप्यूटर्स हॉस्पिटल में लगे बम और सीसीटीवी कैमरा से कनेक्टेड होते हैं। मतलब नोरिको के एक बटन दबाते ही हॉस्पिटल में लगा एक एक बम फट सकता है। अब मारिको पूछती है कि क्या तुम मुझे यहाँ मारने के लिए लाई हो? तो नोरिको कहती है नहीं, बल्कि मैं तुम्हें यहाँ अपना अकेलापन दूर करने के लिए लाई हूँ। ऐसा कहकर वो एक बॉम्ब बैठे बैठे ब्लास्ट कर देती है और इससे अफरा तफरी का माहौल बन जाता है। नोरिको सीसीटीवी से देखती है कि इस वक्त हॉस्पिटल में सुजुकी भी है और वो अपने कान से सुनकर बॉम्ब ढूँढने की कोशिश कर रहा है क्योंकि उसके सारे सेंसेस काफ़ी तेज हैं। वहीं पुलिस वाले भी बॉम्ब ढूंढ रहे हैं। आगे एक जोरदार धमाका होता है, जिसके बाद पुलिस वालों को सुजुकी दिखता है। डिटेक्टिव सुजुकी को हिलने से मना करता है, पर तभी एक बॉम्ब स्पेशलिस्ट कुदारो कहता है कि कंट्रोल रूम कहाँ है, हमें वहाँ जाना चाहिए। सुजुकी बताता है कि वो सेकेंड फ्लोर में कॉन्फ्रेंस रूम के पास है, लेकिन वो काफ़ी खतरनाक जगह है। असल में जब सुजुकी पहली बार हॉस्पिटल आया था तो उसकी नज़र उस चार्ट पर पड़ी थी और अब तक उसे हर कमरा याद था। तो डिटेक्टिव सुजुकी को चुप कराते हुए कहता है कि हमारे पास बॉम्ब स्पेशलिस्ट कुदारो है और उसे तुमसे ज़्यादा पता है। पर तभी डिटेक्टिव को उसी लड़की नोरिको का कॉल आता है और वो उसे सुजुकी के साथ एट्थ फ्लोर पर आने को कहती है। जैसे ही ये दोनों एट्थ फ्लोर में जाते हैं तो इन्हें वहाँ पर डिटेक्टिव का असिस्टेंट मिलता है, जो पाँच मिनट के टाइमर वाले बॉम्ब के साथ बंधा होता है। नोरिको बताती है कि अगर तुमने सुजुकी को नहीं मारा तो मैं तुम्हारे पार्टनर के बॉम्ब का बटन दबा दूँगी, यानी अब सब तुम्हारे हाथ में है, तुम किसे ज़िंदा देखना चाहते हो, तुम्हारे पास काफ़ी कम समय है। ऐसा कहकर वो कॉल काट देती है। यहाँ सुजुकी उस डिटेक्टिव को बॉम्ब के वायर्स देखकर बताता है कि वो तुमसे झूठ बोल रही है, ये बॉम्ब डिफ्यूज होने वाला नहीं है और अगर तुमने इसे हिलाया तो तुम्हारा पार्टनर मर जाएगा। तो डिटेक्टिव कहता है कि तुम चुप रहो, हमारे पास बॉम्ब स्पेशलिस्ट कुदारो है जो सब ठीक कर देगा। पर तभी दिखाया जाता है कि उनका बॉम्ब स्पेशलिस्ट कंट्रोल रूम में जाकर वहाँ रखे बॉम्ब से कई लोगों के साथ ब्लास्ट हो जाता है। डिटेक्टिव कहता है कि अब मेरे पास एक ही रास्ता है। इतना कहकर वो ट्रिगर दबाने ही वाला होता है कि तभी सुजुकी बिल्कुल एक सेकंड में उसकी गन फेंकते हुए उसको पकड़कर कहता है कि मेरी बात समझने की कोशिश करो, वो बॉम्ब डिफ्यूज नहीं हो सकता। पर डिटेक्टिव कुछ समझने को तैयार नहीं था। वो सुजुकी की गर्दन पकड़कर उसे मारने की कोशिश करता है और कहता है कि प्लीज़ मर जा, लेकिन सुजुकी के सारे सेंसेस के साथ वो बगैर सांस लिए घंटों तक भी जी सकता है, इसलिए उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। आगे सुजुकी जानबूझकर डिटेक्टिव को ज़्यादा चोट ना पहुंचाए बगैर मारने की कोशिश करता है। वहीं डिटेक्टिव के असिस्टेंट के पास काफ़ी कम समय बचा होता है और यहाँ वो बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है, जिससे उसका असिस्टेंट मर जाता है। इस सीन को देखते वक्त लगा था कि सुजुकी असिस्टेंट को बचा लेगा, लेकिन वो बॉम्ब अनडिफ्यूजेबल था।
आगे नोरिको और मारिको को दिखाया जाता है, जो ये सब सीसीटीवी की मदद से देख रही थी। ये देखकर मारिको पूछती है कि तुम्हें ये सब करके क्या मिलता है? तो नोरिको एक कटर उठाते हुए उसके पास ले जाती है और कहती है, तुम्हारी ज़बान काफ़ी ज़्यादा चल रही है। वो उसकी ज़ुबान काटने वाली होती है कि तभी उसे फिर से खून की उल्टी होती है। मारिको कहती है कि क्या तुम्हें कैंसर है? तो नोरिको बताती है हाँ बचपन से ही, और ये कैंसर का लास्ट स्टेज है, जिसके बाद उसकी मौत हो जाएगी। पर अपनी मौत से पहले वो कई लोगों को तड़पा तड़पा कर मारना चाहती है। ये उसका आखिरी सपना है। तो यहाँ से हम इस साइको KILLER के रियल मोटिव को समझ पाते हैं कि वो ऐसा इसलिए कर रही है क्योंकि वो मरने वाली है। वहीं दूसरी तरफ़ सुजुकी को दिखाया जाता है, जो उस डिटेक्टिव के शौक में जाने के बाद उस हॉस्पिटल से बाहर निकल जाता है। इसी के साथ नोरिको कई सारे बॉम्ब एक साथ एक्टिवेट करके पूरा हॉस्पिटल उड़ा देती है। इसके पास सुजुकी को दिखाया जाता है, जो पार्किंग लॉट तक पहुँचता है, पर तभी उसके सामने गाड़ी लेकर नोरिको आ जाती है, जिसके बगल में मारिको बैठी होती है। नोरिको मारिको से कहती है कि अब मैं तुम्हें असली थ्रिल दिखाती हूँ। मुझे हमेशा से एक ऐसे आदमी को माना था जिसे कुछ फील ना होता हो। आज देखती हैं कि इसे सच में फील होता है या फिर नहीं। ऐसा कहकर वो सुजुकी पर गाड़ी चलाने लगती है। लेकिन सुजुकी नोरिको को मारने के लिए बार बार गाड़ी के सामने आता रहता है और बार बार नोरिको उसे उड़ाती रहती है, लेकिन सुजुकी को फील नहीं होता या फिर उसे होता है लेकिन वो जताना नहीं चाहता। यहाँ एक सीन में ऐसा लगता है कि जैसे सुजुकी मर चुका है, लेकिन वो लड़खड़ाते हुए फिर से खड़ा होता है और मारिको की आँखों में देखता है। वहीं अब नोरिको दोबारा से उस पर गाड़ी चलाने वाली होती है, लेकिन मारिको समय देखते ही स्टीयरिंग व्हील दूसरी तरफ़ मोड़ देती है, जिससे गाड़ी दूसरी तरफ़ चली जाती है। अब नोरिको मारिको को मारने की कोशिश करती है, पर तभी सुजुकी गाड़ी की विंडो तोड़कर नोरिको को गाड़ी से बाहर खींच लेता है। यहाँ नोरिको अपनी मौत को देखते हुए भी हंस रही थी और कहती है कि मौत का अलग ही मज़ा है, मारो मुझे। लेकिन मारिको कहती है, नहीं, सुजुकी तुम कोई KILLER नहीं हो। तो यहाँ दूसरी बार सुजुकी किसी की बात सुनता है और उसे नहीं मारता, पर तभी दिखाया जाता है कि नोरिको के हाथ एक रिमोट होता है जो मारिको के बॉम्ब से कनेक्ट होता है और नोरिको इसे साइलेंटली दबाने वाली होती है, पर तभी ऐन वक्त पर कोई उसे शूट कर देता है और उसे शूट करने वाला डिटेक्टिव होता है जो नोरिको को मारकर अपने असिस्टेंट का बदला ले लेता है। आगे डिटेक्टिव सुजुकी को जाने देता है और जाते समय सुजुकी एक बार फिर मारिको को देखकर जाता है। इसके बाद सीन अगले दिन में शिफ्ट होता है, जहाँ पर हम शिमुरा को देख पाते हैं, जिसका पीछा करते हुए सुजुकी को दिखाया जाता है और तभी मारिको के लैपटॉप में मैसेज आता है कि कॉन्ग्रेचुलेशन, तुम्हारा सबसे पसंदीदा पेशेंट मारा गया है। और ये देखकर मारिको समझ जाती है कि ज़रूर ये सुजुकी का मैसेज है। आगे मारिको हड़बड़ाते हुए शिमुरा के घर जाती है और यहाँ वो शिमुरा की डेड बॉडी देखकर सुजुकी से नफरत करने लगती है, पर तभी उसे एक बच्चे की आवाज़ आती है। आगे जब वो देखती है तो फ्रिज में वो एक गंजे लड़के को पाती है। वो समझ जाती है कि शिमुरा उसकी थेरेपी से ठीक नहीं हुआ था, बल्कि वो सिर्फ़ उसके सामने नाटक करके यहाँ चुपचाप उसी पुराने तरीके से बच्चे को टॉर्चर करके मार रहा था और ये सुजुकी जानता था, इसलिए उसने शिमुरा को मार डाला और फ्रिज में जो बच्चा है उसे भी शिमुरा मारने वाला था, पर इसकी ज़िंदगी सुजुकी ने बचा ली थी। आगे जब इस बारे में पता चलने के बाद रिपोर्टर शिमुरा की मम्मी का इंटरव्यू लेते हैं तो वो बताती है कि उसे उसके बेटे के मरने का कोई गम नहीं, क्योंकि वो गलत काम करता था। ये बात बताकर उसकी मॉम रोने लगती है, लेकिन इंटरव्यू वाले फिर भी उसे अकेला नहीं छोड़ते। इसके बाद अचानक से एक दिन मारिको को सुजुकी का कॉल आता है। मारिको कॉल में सुजुकी से पूछती है कि मैं तुम्हारी सभी गलतियों को नजरअंदाज कर सकती हूँ, पर पहले तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हें कैसे पता चला कि शिमुरा थेरेपी के बाद भी ठीक नहीं हुआ था। तो सुजुकी बताता है कि जब उसने उसे जेल में पहली बार देखा था तो उसकी नज़र शिमुरा की बॉडी पर बने दांतों के मार्ग पर गई थी, जो बिल्कुल ताज़ा था। ये निशान उसे तब लगे होंगे जब किडनैपिंग करते वक्त उसे किसी बच्चे ने दांतों से काटा होगा, और क्योंकि वो निशान बिल्कुल ताज़ा था तो इससे पता लगा कि ये दांतों के निशान कुछ समय पहले का ही है। इसी के साथ उसकी घबराहट से ये बात साबित हो रही थी। इसलिए नोरिको का किस्सा खत्म होने के बाद उसने शिमुरा का पीछा करना शुरू किया और जब उसे इस बारे में पता चला तो उसने उसे मार दिया। पर उसका शक तब यकीन में बदला था जब मारिको ने उसे उसके भाई के इंसिडेंट के बारे में बताया था। तो मारिको पूछती है कि क्या तुम सभी साइको किलर्स को ऐसे ही मारते हो? तो सुजुकी कहता है हाँ, क्योंकि यही मेरा काम है, पर उसने तुम्हें धोखा दिया था और तुम्हारे भाई को भी मारा था, तो इसलिए उसका मरना ज़रूरी था। अब मारिको का ध्यान उसके सामने वाले ब्रिज में जाता है जहाँ पर उसे सुजुकी दिखता है। मारिको रोते हुए उससे पूछती है कि क्या तुमने ये मेरे लिए किया था? तो सुजुकी कहता है हाँ, और इसी के साथ वो फाइनली इस फिल्म में पहली बार स्माइल करता है, जिसके बाद ये मूवी एंड हो जाती है। तो दोस्तों, इस मूवी में हमें अलग अलग वैरायटी के पागल देखने को मिले थे, जिसमें से कुछ पागल ऐसे थे जो लोगों को तड़पाने के लिए मारते थे, कुछ ऐसे थे जिन्हें बच्चों को गंजा करके मारने की आदत थी, और एक ऐसा था जो अपनी सुपर एबिलिटी का यूज़ अच्छे कामों के लिए करके साइकोपाथ को ढूंढ ढूंढ के मार डालता था, क्योंकि ऐसा उसके ग्रैंडफादर ने उसके माइंड में फिट कर रखा था। तो ये थी इस मूवी की स्टोरी। आपको कैसी लगी इस मूवी की कहानी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।